दैनिक सवेरा अम्हेरे से पुझाले की ओए करमचारियों से जुड़े कई एहम मुद्दों पर चर्चा की गई वैठक में निरने लिया गया कि करमचारियों द्वारा अपनी मांगो को लेकर दो सितंबर को हरताल की जाएगी अमरे सर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट अपना सेंट्रल ट्रेड यूनियन सब मिला के एक प्लाटफर्म बना दिया चार साल से सभी सेंट्रल ट्रेड यूनियन दिवांड दिया दस पॉइंट चार्टर अप दिमांड गवर्मेंट को इसमें लेबर लिजिसलेशन चेंट्रल ट्रेड इउनियन से काणिजल करके करना है और डिस इंवेस्मेंट इन पॉब्लिक सेक्टर अईन्टेकिंग में करना नई है और उन्ट्रैक्टराईजेशन प्रिवेटेजेशन आउट्सेर्सिंग पुरा बंद करना है और existing contract employees को regular employee को कितना देता उतना 50% इनका तंका देने का minimum bonus 15,000 तक बढ़ाने के लिए और अपना Gratuity Act एमेंड करने का ये सब चीजों का उपर government को हम लोग notice दिया इसका बीच में पे कमिशन अभी अपना रिपोर्ट सेप्टमबर तक देने का है और रिपोर्ट के recommendation के बार में government क्या वो सोच है वो भी पता लग जाएगा तो सब लेकर हम लोग 23 नवंबर 2015 को Central Government Employees का strike में जाने के लिए वो भी तयारी करें